हाय दोस्तों, स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लें। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो अभी अभी 7 जनवरी को Indian post payment bank का फर्स्ट शिफ्ट खत्म हो चुकी है। उसमें जो PUZZLE आया था, दो PUZZLE आए थे, एक LINEAR PUZZLE था और एक FLOOR BASED PUZZLE थी। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ LINEAR PUZZLE लिखा है, लेकिन हम इस पे जो है दोनों PUZZLE डिस्कस करेंगे क्योंकि दोनों बहुत ही सिंपल सिंपल PUZZLE है, तो हम एक साथ दोनों PUZZLE डिस्कस कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों देखते हैं पहली PUZZLE कैसी थी। ये देखिए दोस्तों, ये पहली PUZZLE थी। क्या कहते हैं देखिए, two people are sitting in two parallel row in row one A B C D E are seated. Total 10 लोग हैं, दो पैरेलल रो में बैठे हैं। रो वन में A B C D and E बैठे हैं, but not necessary in the same, ठीक है। और इनका मुंह कितना उत्तर की तरफ है, नॉर्थ की तरफ फेस किए हैं। और रो टू में जो है J K L M and N बैठे हैं, ठीक है। और ये साउथ की तरफ अपना चेहरा जो है फेस किए हुए हैं, ठीक है। तो टोटल पांच पांच लोग करके बैठे हैं, टोटल 10 लोग हैं, ठीक है। 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ठीक है। ये फेस नॉर्थ की तरफ है, ठीक है, रो वन, एंड ये रो टू जो है साउथ की तरफ है, ठीक है। जब LINEAR PUZZLE में कोई नॉर्थ की तरफ फेस करके बैठता है तो लेफ्ट इस साइड होता है, आपको पता ही है, ठीक है। और चूंकि ये से रो टू में साउथ की तरफ फेस करके बैठे हुए हैं, इसलिए इनका राइट इस साइड होगा, ठीक है। पॉसिबिलिटी का केस हम साथ में लेते चलते हैं, इसके लिए एक और लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 एंड 5, ठीक है, राइट एंड लेफ्ट, ठीक है। अब यहाँ पे लिख लेते हैं कि इसमें रो वन में कौन कौन बैठा, तो A B C D E, ठीक है, A B C D and E, ठीक है। एंड रो टू में जे के एल एम एन, ठीक है, सॉरी J K L M N, ठीक है। अब देखिए आगे नेक्स्ट क्या कहता है, B sit third to the left of A, ठीक है। बी जो है तीसरा ए के बाएं तरफ बैठा है। The one who face B sits second to the right of J, ठीक है। तो पहले ए को हम एकदम किनारे से बैठाना शुरू करते हैं, ठीक है। तो बी कहां पे आएगा, 1 2 3, ठीक है। और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या बनती है, ए इस साइड बैठा हो और बी 1 2 3, ठीक है। अब तीसरी पॉसिबिलिटी बन नहीं सकती कि नहीं तो बी बाहर हो जाएगा, ठीक है।
B sits second to the right of the one who face B sits second to the right of J, ठीक है। तो ये देखिए जो B की तरफ फेस किया है वो J के राइट में सेकंड बैठा हुआ है, ठीक है। Sit second to the right of J, मतलब J आपका यहाँ पे बैठा होगा वन टू, और यहाँ पे J आपकी सिटिंग यहाँ पे आ रही, ठीक है। Only one person sit between J and M, ठीक है। तो इधर तो बैठ नहीं सकता तो M यहाँ पे बैठेगा, और यहाँ पे देखिए दोनों साइड M बैठ सकता है, तो अभी हम बैठाएंगे नहीं, हम बस लिख लेते हैं इस पोजीशन पे M हो सकता है और आपका इस पोजीशन पे, ठीक है। One of the immediate neighbour of J faces C, ठीक है। J का एक इमीडिएट नेबर C को फेस कर रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो फेसेस A है, ठीक है, तो C आपका यहाँ पे बैठ सकता है। और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे सेम है, यहाँ पे A बैठा हुआ है तो यहाँ पे C बैठेगा, ठीक है। Next line, K and L are immediate neighbour of each other. अब यहाँ पे देखते हैं, देखिए यहाँ पे कहीं भी दो ऐसी पोजीशन नहीं है खाली जहां पे K एंड L को एक साथ बैठा दिया जाए, तो हमारी ये पॉसिबिलिटी गलत होती है, ठीक है। यहाँ पे दो पोजीशन यहाँ पे, दो पोजीशन यहाँ पे, अगर M यहाँ पे बैठता तो K L यहाँ बैठेंगे, अगर M यहाँ बैठता तो K और L यहाँ बैठेंगे। तो ये पॉसिबिलिटी हमारी सही है, हम इसी में आगे चलेंगे। देखिए one two three four five, one two three four five, ठीक है। ये साउथ देख रहे हैं और ये नॉर्थ, ठीक है। इनका लेफ्ट यहाँ पे, इनका राइट इधर, ठीक है। क्या क्या बैठा है, बी सी और ए। जे यहाँ पे बैठा है, एम की पॉसिबिलिटी है या यहाँ पे हो सकता है एम या इस साइड एम, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, K and L are immediate neighbour of each other. अभी इसको हम छोड़ देते हैं। L does not sit at any of the extreme end of the line, तो जब भी L होगा या तो इधर होगा या तो इधर होगा, ठीक है। One of the immediate neighbour of A faces M, ठीक है। A का एक इमीडिएट नेबर M को फेस कर रहा है, M की तरफ देख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे तो J बैठा है, तो M कहाँ पे बैठेगा, यहाँ पे ये फाइनल हो गया, ठीक है। तो हमारा K और L यहाँ पे बैठेंगे। L जो है एक्सट्रीम एंड पे नहीं है, देखिए क्या लिखा है, L does not sit at any of the extreme ends of the line, ठीक है। तो L यहाँ पे बैठेगा और K यहाँ पे। अब बचा क्या क्या, यहाँ से देख लेंगे तुरंत, K L M N J, K L M, अब N को हम यहाँ पे बैठा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या क्या बैठा, यहाँ पे देखिए दो पोजीशन खाली है अभी। लास्ट में क्या बोल रहा है, M does not faces E, मतलब M E को नहीं फेस कर रहा है, तो E यहाँ पे, और यहाँ पे क्या क्या हो गया, A B C, बचा आपका क्या D। तो ये दोस्तों हमारा सोल्यूशन है। इसके बेस में कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसको हम यहाँ पे मेंशन नहीं कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन तो सब लोग कर लेता है एक बार PUZZLE बनने के बाद। अब दूसरी PUZZLE देखते हैं। दूसरी PUZZLE हमारी क्या थी, फ्लोर बेस। देखिए दूसरी PUZZLE है, eight people D E F O P Q R S lives on eight different floor, ठीक है, FLOOR BASED PUZZLE है। The lower most is numbered one and the top most is numbered eight, ठीक है। तो हम ऐसे पहले बना लेते हैं one two three four five six seven eight, ठीक है। अब चूंकि हम PUZZLE कर रहे हैं तो पॉसिबिलिटी के चांसेस बहुत ज्यादा होता है, तो पहले से ही हम पॉसिबिलिटी लेके चलते हैं। हम मानते हैं कि यहाँ पे दो से तीन पॉसिबिलिटी हमारी बहुत आराम से बन जाएंगी, ठीक है। तो हम मैक्सिमम चार पॉसिबिलिटी लेके चलते हैं, ठीक। ये पहली, दूसरी, तीसरी एंड फोर्थ, ठीक है। Q lives on odd number floor but not on floor one, ठीक है। तो वन को छोड़ के Q लिव करता कहाँ कहाँ, तीन पे कर सकता है, ठीक है, पांच पे कर सकता है और सात पे कर सकता है, ठीक है। Okay, P lives immediately above Q but not on the top most floor, ठीक है। तो P टॉप मोस्ट फ्लोर पे नहीं होगा, तो ये पॉसिबिलिटी हमारी गलत होती है, ठीक है। अब P कहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है और यहाँ पे, ठीक है। There are three peoples between P and R, okay. देखिए नीचे आएंगे वन टू थ्री, अब इसके नीचे तो आर बैठा नहीं सकते, वन टू थ्री तो आर ऊपर ही होगा। यहाँ इस पॉसिबिलिटी से देखते हैं तो ऊपर तो बैठ नहीं सकता, तो वन टू थ्री आर यहाँ पे नीचे आएगा, ठीक है। There are three peoples between P and R. Next, the number of people below P is equal to the number of people above D. ये लाइन देखिएगा, ये कह रहा है कि P के नीचे जितने लोग हैं उतने ही लोग D के ऊपर हैं, ठीक है। तो P के लोग नीचे यहाँ पे कितने लोग हैं, वन टू थ्री, तो ऊपर से वन टू थ्री छोड़ के हम यहाँ पे D को बैठा देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए P के नीचे कितने लोग हैं, वन टू थ्री फोर, एक मिनट फिर से देखिए, the number of people below P is equal to the number of people above D. तो यहाँ पे P के नीचे कितने लोग बैठे, देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो ऊपर से वन टू थ्री फोर फाइव को छोड़ के हम D को बैठा देंगे, one two three four five, one two three four five. तो हमारा D कहाँ पे बैठ जाएगा, यहाँ पे। देखिए यहाँ नीचे तीन दो पांच है, ऊपर तीन दो पांच, ठीक है। आगे देखते हैं, two person live between E and P, E और P के बीच में दो लोग रहते हैं, वन टू, ठीक है। E को हम यहाँ पे भी बैठा सकते हैं और वन टू ई को हम यहाँ पे भी बैठा सकते हैं, ये इस पॉसिबिलिटी में क्लियर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ई और पी के बीच में दो लोग रखते हैं, अब ई को इसके ऊपर तो बैठा नहीं सकते हैं, ठीक है, और वन टू और ई को यहाँ पे भी नहीं बैठा सकते हैं, तो ये पॉसिबिलिटी हमारी गलत हो जाएगी, ठीक है। आगे देखते हैं, and E is immediately below R, तो ये गलत हो गया और ई हमारा कहाँ बैठ गया, यहाँ पे, ठीक है। Next, F lives immediately above O, अब यहाँ पे एक ही पोजीशन खाली है तो O के इमीडिएटली एबव F, ठीक है। अब हमारा बचा क्या, देखिए यहाँ से D E F O P, D E F O P Q R S, Q R S नहीं है तो S हमारा फ्लोर नंबर सिक्स पे, और ये हमारी PUZZLE जो है तैयार हो गई है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में पहली बार हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें। Thank you so much.